Ramprasad कलाकार पश्चिम सईदा कौशाम्बी गांव लोधन का पूरा। दोस्तों आपके लिए यह वीडियो बनाया गया है, मनोरंजन के लिए बनाया गया है। दोस्तों अगर हमारे चैनल में नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हमारा वीडियो आपको पहुंचे बिल्कुल मुफ्त में। Thank you. नमस्कार दोस्तों, Ramprasad वीडियो में यूट्यूब चैनल में आप सभी का फिर से स्वागत है। और दोस्तों मैं आज आज अपने खेत में हूँ। दोस्तों मैं आज खेत में हूँ तो क्या हुआ, लेकिन आज मैं ऐसा वीडियो शूट कर रहा हूँ दोस्तों आपके लिए कि आपका जो आप सुनेंगे ये वीडियो को तो आपको दिल में लगेगी कि हाँ कुछ सच बात है। दोस्तों आज के डेट में देखा जाए तो बहुत सारे लोग हैं जो यूट्यूब पर काम करते हैं। यूट्यूब पर सारे बहुत लोग काम करते हैं, लेकिन आपने ये सोचा है कभी कि जो यूट्यूब पर काम करते हैं दोस्तों कितना मेहनत करते हैं और कितना संघर्ष झेलते हैं दोस्तों, तभी जाके यूट्यूब पर कुछ आदमी बड़ा कुछ कर पाता है। लेकिन दोस्तों उसके लिए बड़ा कुछ करने के लिए दोस्तों कुछ बड़ा करना पड़ता है। दोस्तों आदमी बहुत सारे देखे होंगे, लेकिन जो यूट्यूब पर काम करते हैं उनके जैसा आदमी नहीं देखे होंगे। तो सबसे पहले दोस्तों मैं आज आपको सिखाऊंगा कि बिना डरे बात कैसे करें। तो बिना डरे दोस्तों आप बात कैसे कर सकते हैं कैमरे के सामने। दोस्तों अगर आप कहीं भी हैं, अगर आपको डर लगता है अंदर से, आपका दिल पहले जब आप दोस्तों बोलेंगे तो डर तो ज़रूर लगेगा। आप जब बोलेंगे कैमरे के सामने तो दोस्तों पहले सीधी सी बात है दोस्तों कि जब भी कोई आदमी बोलता है कैमरे के सामने तो उसका डर थोड़ा-थोड़ा लगता है। किस लिए डर लगता है? क्योंकि अगर कोई भी व्यक्ति अगर बात करता है तो दूसरे के सामने दोस्तों कभी बात करता है तो, लेकिन वो मोबाइल के जो कैमरा के सामने जब दोस्तों जब बोलता है ना तो उसको बहुत डर लगता है। तो दोस्तों आज मैं आपको सिखाऊंगा, बताऊंगा दोस्तों कि बिना डरे आप कैमरे के सामने कैसे बोलें। तो सबसे बड़ी बात कुछ नहीं है दोस्तों, सबसे बड़ी बात ये है कि जब भी आप बात करें कैमरा के सामने तो सबसे पहले दोस्तों आप कैमरा अपना ऑन कर लीजिए। कैमरा चालू करके दोस्तों आप बिना डरे, अगर कोई आपके पास है फिर भी थोड़ा-थोड़ा आप बोलिए, जितना आपको आता है बोलने को उतना आप बोलिए। जितना आता है दोस्तों कुछ भी अंदर से बोलिए कि मैं, मेरा नाम क्या है, मैं कहाँ का रहने वाला हूँ। पहले दोस्तों सबसे पहले कोई भी बात बोलने से पहले आप ये अपना नाम बोलिए। जैसे कि मेरा नाम दोस्तों, मैं मेरा नाम Ramprasad है, तो Ramprasad मैं बोलता हूँ दोस्तों, लेकिन मुझे भी डर लगता है कि मैं कैमरे के सामने कैसे बोलूँ, मुझे भी डर लगता है। पहले डर लगता था दोस्तों, लेकिन अब डर नहीं लगता, क्योंकि अब मैं मेरे को कैमरे के सामने बात करने का आदत पड़ गई, इसलिए मैं मेरा आदत पड़ गया है। तो इसलिए दोस्तों कि कैमरे के सामने बिना डरे कैसे बात करें मैं आपको सिखाता हूँ, कैसे बोले मैं बता। बिना डरे दोस्तों आप बात करिए, बिना डरे, और आप टेंशन थोड़ा भी मत लीजिए कि दोस्तों आप थोड़ा भी टेंशन मत लीजिए कि मैं कोई मुझे कैसे सिखाएगा, कैसे बताएगा कि मैं बिना डरे कैसे बात करूं। तो आप थोड़ा भी टेंशन मत लीजिए, मैं आपको सिखाऊंगा बिना डरे कैसे बात करें। मैं भी उसी से चल के आया हूं दोस्तों। जैसे आप देख रहे हैं ये वीडियो, आप बहुत बढ़िया देख रहे हैं और ये सुन रहे हैं, एकदम परफेक्ट सुन रहे हैं दोस्तों। जो मैं कह रहा हूँ बिल्कुल सच कह रहा हूँ। मैं, मैं भी जब दोस्तों यूट्यूब पर आया, इससे पहले मेरा दो चैनल ब्लॉक हो गया, क्योंकि मैं दोस्तों मैं पहले मेरे को बोलने को लिए नहीं आता था, मैं कैसे बात करूं लोगों के सामने, कैसे बोलूं, मेरे को कुछ समझ में नहीं आ रहा था, कुछ मेरे को पता नहीं था। लेकिन फिर क्या हुआ दोस्तों, मैं धीरे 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 बोलने को सीखा। यूट्यूब में बिना किसी के डरे मैं दोस्तों बिना डरे बोलना सीखा। पहले मेरे को भी दोस्तों डर लगता था बात करने में, बोलने में, सबके सामने मेरे को डर लगता था और कैमरे के सामने में डर लगता था दोस्तों। लेकिन फिर क्या हुआ दोस्तों, मैं धीरे धीरे जब बोलने लगा, सीखने लगा, बोलने लगा, धीरे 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 मेरी दोस्तों ज़बान में जो है एकदम खुल चुकी है। तो दोस्तों अगर आप डर रहे हैं तो टेंशन मत लीजिए, मैं आपको सिखाऊंगा, बताऊंगा कि आप बिना डरे कैसे बात करें कैमरे के सामने। तो सबसे पहले दोस्तों कि अगर आप डरते हैं तो बिना डरे बात करिए, कैसे वो बताता हूँ। आप जब बात करेंगे तो आपको डर लगेगा, आप शर्माएंगे कि मैं कैसे बात करूं, मेरे को तो शर्म लगती है, मैं कैमरे के सामने कैसे बात करूं। लेकिन ये थोड़ा भी आप मत सोचिए, घबराइए मत, जो भी आता है आपको वो बोलिए। नाम बोलना आता है नाम बोलिए, अपना गांव बोलना आता है। आप बहुत सारे दोस्तों ये देखिए कि जब मैं गांव में रहता हूँ, जैसे आप गांव में रहते हैं तो गांव में दोस्तों के सामने बोलते हैं और भाई कैसे हो, डट के बोलते हैं। तो जैसे दोस्तों आप दोस्तों से मिल के बोलते हैं कि और भाई कैसे हो, मैं अच्छा हूँ, मेरा नाम ये है, मैं यहाँ का रहने वाला हूँ, तो वैसे दोस्तों आप कैमरे के सामने बोलिए।
कैमरे के सामने बोलेंगे दोस्तों तो आपका आवाज़ जो है खुल जाएगा और फिर क्या है कि आप धीरे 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 बोलने लगेंगे। तो जब दोस्तों आप बोलने लगेंगे तो आपकी आदत पड़ जाएगी और आदत पड़ जाएगी दोस्तों बिना डरे आप बात कर सकते हैं किसी के सामने भी। आप किसी के सामने भी बात कर सकते हैं और यूट्यूब में भी बात कर सकते हैं, कैमरे के सामने भी बात कर सकते हैं। तो दोस्तों इसके लिए क्या करना होगा, आप अपना कैमरा ऑन कीजिए। और दोस्तों कैमरा ऑन करने के बाद क्या करिए, आप कैमरा ऑन करिए, अपना नाम बोलिए। जैसे मेरा नाम ramprasad है और मैं अपना गांव का नाम बताऊं दोस्तों, जैसे मेरा नाम ramprasad, मैं लोधन के पुरवा का मेरा गांव है और मेरा थाना पश्चिम से है, मैं लोधन के पुरवा गांव का रहने वाला हूं। और मैं छोटी से गांव से बिलोंग करता हूं, छोटे से गरीब घर परिवार से मैं बिलोंग करता हूं दोस्तों। तो द-, ऐसे ही बोलते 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 आप सीख जाएंगे। तो मैं भी अभी देखिए, मैं भी जब मेरे को भी जब, अ, यानी कि जब मैं कैमरे के सामने बोलता था दोस्तों, मेरे को भी बहुत डर लगता था, मेरे भी आवाज़ नहीं खुला था और मेरे को डर लगता था। तो मैं ऐसे ही धीरे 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 बोलने लगा, सीखने लगा। तो फिर मेरे को भी थोड़े थोड़ा लोग भी बोलने लगे मेरे से कि ये, अ, ramprasad भाई तू यूट्यूब में आ गया और बढ़िया बोलता है, अच्छा लगता है तेरी आवाज़। तो दोस्तों मेरे को ऐसे, अ, बहुत सारे लोग भी बोलते हैं, मेरे को भी अच्छा लगता है कोई बोलता है तो आप बिना डरे बोलिए। जैसे मैं दोस्तों, आप भी किसी से भी बोलते हैं, मिलने जाते हैं अपने दोस्त से, यार से, रिलेशन में जैसे डट के बोलते हैं, और भाई कैसे हो, और भैया जी कैसे हो, और चाचा जी कैसे हो, वैसे बिना डरे आप कैमरे के सामने बोलिए दोस्तों। बिना डरे कैमरे के सामने बोलिए, अपना नाम बोलिए, अपना गांव का नाम बोलिए, रिलेशन का नाम बोलिए। धीरे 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 आप बोलने लगेंगे बिना डरे। एक दिन में दोस्तों तो आप नहीं सीख पाएंगे। अगर आपकी आवाज़ में थोड़ा बहुत डिप्रेशन है तो धीरे धीरे क्या करेंगे, उसको बोलिए, धीरे धीरे बोलिए, धीरे धीरे आपकी आवाज़ खुल जाएगी, टेंशन मत लीजिए। थोड़ा भी आप ये वीडियो देख रहे हैं बिल्कुल जगह पर आ चुके हैं। ये वीडियो में आप जो मैं बता रहा हूँ बिल्कुल सच बता रहा हूँ दोस्तों कि मैं जब मैं यूट्यूब में आया तो मेरे को भी बोलने का नहीं आता था दोस्तों। मैं बहुत स-, शर्मीला था और मेरे को बहुत डर भी लगता था अंदर से, मैं कैसे बोलूँ, कैसे बात करूँ, तो मेरे को भी बहुत डर लगता था दोस्तों। लेकिन मैं धीरे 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 मेरी आवाज़ भी खुल गई है और मैं बोलने लगा आपके सामने। देखिए मैं आज बात कर रहा हूँ दोस्तों कि मैं कैसे बात कर रहा हूँ, दिल खोल के बात कर रहा हूँ दोस्तों, लेकिन आपसे बात कर रहा हूँ मैं, आप सुन रहे हैं तो मैं बहुत अच्छा आपको बताऊँगा, बहुत सिखाऊँगा।
और धीरे धीरे आप सीख जाएंगे सिर्फ दो मिनट में। कैसे? पहले तो अपना नाम बताइए, एक बार आवाज़ आराम से बोलेंगे Ramprasad, फिर धीरे से बोलेंगे Ramprasad, फिर उसके बाद बोलेंगे Ramprasad, फिर धीरे से बोलेंगे Ramprasad. तो धीरे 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 दोस्तों आप बोलते जाएंगे, जैसे आवाज़ आपकी बढ़ने लगेगी वैसे ही आप बोलते जाएंगे, बहुत परफेक्ट बोलेंगे। तो धीरे धीरे आप दोस्तों सीखिए, बिना डरे कैमरे के सामने बोलिए। अगर आपके साथ कोई है, अगर आपको उसके सामने डर लगता है तो आप थोड़ा बाहर चले जाइए, उसके सामने मत बोलिए। अगर आपको उसके रहने से डर लगता है या शर्मीला आता है तो भी बोलिए, क्योंकि दोस्तों अगर आप बोलेंगे तो परफेक्ट हो जाएंगे। अगर, अगर शर्मीला करेंगे तो कब तक शर्मीला रहेंगे दोस्तों, कब तक वो करेंगे, बोल नहीं पाएंगे। हाँ, तो ऐसे बोलिए, सीखिए दोस्तों, मैं ऐसे बताता रहूँगा।
दोस्तों जब मैं कैमरे के सामने बोलता था ना तो मेरे को बहुत सारे लोग देखते थे और मेरे को बहुत सारे लोग हंसी भी उड़ाते थे, मजाक भी उड़ाते थे दोस्तों कि Ramprasad तो ये क्या दिन भर करता रहता है, खाली बोलता है बोलता है, कुछ भी करता रहता है। दोस्तों आपको भी जब आप कैमरे के सामने आएंगे ना तो आपको भी लोग बोलेंगे और हंसेंगे, आपका मजाक भी उड़ाएंगे, लेकिन दोस्तों आपको उनके ऊपर ध्यान नहीं देना है, थोड़ा भी उनके ऊपर ध्यान नहीं देना दोस्तों, क्योंकि अगर आप उनके ऊपर ध्यान देंगे तो बोल नहीं पाएंगे, नहीं सीख पाएंगे, नहीं कुछ कर सकते हैं दोस्तों। तो जो आपको टोकेगा और आपको रोकेगा उसके ऊपर ध्यान नहीं देना दोस्तों। सिर्फ आपको ये सीखना है दोस्तों कि मैं कैसे कैमरे के सामने बोलूं और कैसे मैं आवाज़ अपनी उठाऊं कि दोस्तों मेरे, मेरी आवाज़ को लोग पसंद करें कि मैं कैसे बोलता हूं और कैसे बोलूं मैं कि लोग मेरी आवाज़ को पसंद करें, मुझे पसंद करने लगें। तो वैसे दोस्तों बिना डरे कैमरे के सामने आप बोलना सीख जाएंगे, ये सौ टक्का हंड्रेड परसेंट मैं कहता हूँ। क्योंकि जब मैं अपनी बात करूँ, मैं, मैं अपनी बात करूँ दोस्तों, जब मैं कैमरे के सामने बोलता था ना तो मेरे को बहुत सारे लोग बोलते थे, बहुत हंसी उड़ाते थे, बहुत मजाक उड़ाते थे, लेकिन मैं उनके बात में ध्यान नहीं दिया। तभी आज दोस्तों मैं आपके सामने सीख गया और बोलने लगा दोस्तों, क्योंकि मैं उनके ऊपर ध्यान नहीं दिया जो मुझे बोलते थे, क्योंकि मैं, मुझे पता था कि मैं, मैं कैसा हूँ और कैसा मैं बनना चाहता हूँ, ये मुझे पता है दोस्तों। इसलिए मैं किसी पे ध्यान नहीं दिया, मैं सिर्फ अपने आवाज़ पे ध्यान दिया, अपने अंदर झांक के देखा कि मेरे अंदर क्या है, मैं क्या हूँ, मेरे अंदर क्या है, मैं झांक के देखा दोस्तों। तभी मैं आपको बता रहा हूँ दोस्तों कि आप बोलना सीख जाएंगे बिना डरे। दोस्तों मैं जब कैमरे के सामने बोलता था मेरे को भी बहुत डर लगता था, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं सोचिए कि आप कि ऐसे ही बोलने लगा, नहीं नहीं, ये गलत बात है, ये कभी मत समझना कि ऐसे ही बोलने लगा। मैं भी कैमरे के सामने पहले जब बोलता था ना दोस्तों, मेरे को बहुत डर लगता था।
बहुत डर लगता था और मैं यही सोचता था कि मैं कैसे बोलूं। मैं आपकी बात नहीं कर रहा, मेरे, मैं अपनी बात बता रहा हूँ, मैं अपनी बात बता रहा हूँ कि मैं सोचता कि मैं कैसे बोलूँ और मेरे को भी डर लगता था। मेरे को डर लगता था मैं कैमरे के सामने कैसे बोलूँ, लोगों से मैं कैसे बात करूँ, अब मैं लोग मेरी बात नहीं सुन रहे हैं, मैं क्या करूँ कि लोग मेरे को पसंद कर रहे हैं, मेरी बात सुनें। तो जब मैं दोस्तों मैं गांव में रहता था, यानी कि गांव में आज भी हूँ मैं, गांव में जब छोटा था तब मेरे से बहुत लोग बोल कम बोलते थे। फिर मैं धीरे धीरे बोलना सीखा, यूट्यूब से दोस्तों बोलने लगा, फिर सीखा, मेरी आवाज़ खुली। आज मैं बात कर रहा हूँ आपके सामने तो मैं भी एक सीखा हूँ दोस्तों, मैं भी मेरी आवाज़ जो आप सुन रहे हैं, मैं भी एक, मुझे भी कोई सिखाया, मैं भी उसकी आवाज़ सुनता था कि भाई ये कैसे बोल रहा है, मैं कैसे बोल रहा हूँ, मेरे को भी कुछ करना चाहिए, मैं भी कैसे बोलूँ कि लोग मेरे आवाज़ को सुने। तो मैं भी ऐसे दोस्तों सोचता था, फिर सोचते सोचते क्या हुआ, मैं भी धीरे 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 बोलने लगा। मेरे को भी डर लगता था, डर लगता था मेरे को भी, धीरे धीरे बोलने लगा। और जब बोलने लगा तो फिर लोग मेरी बातों को सुनने लगे, गौर करने लगे, अरे ramprasad तो ऐसे बोलता है और उसकी बात ऐसी लग रही है, किधर से सीखा, कहाँ से सीख के आया। तो दोस्तों ऐसे ऐसे मेरे को लोग बोलते भी हैं, मैं अपनी बात बता रहा हूँ, आपकी बात नहीं बोल रहा हूँ। मेरे को ऐसे लोग बोलते थे पहले भी कि ये कैसे बोलता है और आज कैसे बोलने लगा। तो मैं भी दोस्तों जब मैं कैमरे के सामने बोलता था तो मेरे को भी डर लगता था और मेरे को हंसी भी आती थी। लेकिन फिर आज भी हंसी अगर बात करता था दोस्तों कैमरे के सामने तो हंस देता था, तो हंसी आ जाती थी, डरता था मैं। और जब डरता था तो बात करने में थोड़ा, जब डरता था तो बात करने में फिर डर ही रहता है। तो वैसे मैं भी जब दोस्तों जब मैं भी सीख रहा था, मेरे को आवाज़ बोलने के लिए नहीं आ रहा था, मैं कैसे बोलूं, लोगों के सामने कैसे मैं बात करूं, कैसे मैं बताऊं, कैसे मैं बोलूं, कैसे समझाऊं, कैसे मैं समझूं। तो दोस्तों मैं जब बात करता था तो मेरे को भी डर लगता था। धीरे धीरे मैं भी कैमरे के सामने बोलने लगा, बोलने लगा दोस्तों, फिर सीख गया बोलने के लिए। अभी भी बोलता हूँ दोस्तों, जो भी हूँ मैं। अगर दोस्तों मेरे से अगर कोई भी गड़बड़ी हो या कुछ गलती हो जाए दोस्तों तो माफ़ कर देना छोटा भाई समझ के। और मैं दोस्तों मैं यहीं पर मेरा बात ख़त्म होता है दोस्तों कि मैं धीरे धीरे सिखा दूंगा आपको। और ये वीडियो में अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हमारा वीडियो आप तक पहुंचे बिल्कुल मुफ्त में। और दोस्तों मैं अगला वीडियो में फिर से मिलूंगा, तब तक के लिए इस वीडियो में बने रहिए। Thank you दोस्तों, नमस्कार, राम राम। और फिर अगला वीडियो मिलेंगे। बाय बाय, नमस्कार, thank you दोस्तों।